दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, नहाना हमारी दिनचर्या का एक अहम हिस्सा है, पर क्या आपने कभी सोचा है कि नहाना ज़रूरी क्यों है? दोस्तों, अगर आपसे कोई पूछे तो शायद आप यही कहें कि नहाने से ताजगी बनी रहती है, जिससे दिन भर काम करने के लिए एनर्जी मिलती है। दोस्तों, वहीं पहले के समय में महिलाएँ नहाने के बाद ही अपना सारा काम शुरू किया करती थीं, लेकिन आजकल ऐसा नहीं है। दोस्तों, समय की कमी के चलते आजकल महिलाएँ अपने घर के काम निपटाती हैं और फिर नहाने जाती हैं। दोस्तों, वहीं कुछ महिलाएँ तो नहाए बिना भोजन भी कर लेती हैं, जिसे शास्त्रों के अनुसार गलत माना गया है। जी हाँ दोस्तों, शास्त्रों के अनुसार महिलाओं को कुछ काम नहाने के बाद ही करने चाहिए। ऐसा ना करने पर घर में सिर्फ नकारात्मकता आएगी, बल्कि आपको आर्थिक समस्याओं का सामना भी करना पड़ेगा। तो चलिए दोस्तों, आज के वीडियो में हम आपको बताते हैं कि महिलाओं को कौन से काम बिना नहाए कभी नहीं करना चाहिए और महिलाओं को ऐसे भूल कर भी नहाना नहीं चाहिए। चलिए दोस्तों, वीडियो के माध्यम से हम आपको यही सब बताते हैं, लेकिन उससे पहले आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, क्योंकि बाद में आप लाइक करना भूल जाते हैं। और रोज़ाना इसी प्रकार के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कीजिए। अब चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। दोस्तों, chanakya neeti के अनुसार बिना स्नान किए पूजन करने पर पूजा का फल नहीं मिलता है। इसके अलावा कोई भी चीज़ खाकर बिना आचमन किए पूजा करें या भोजन करके पूजा करें तो वह पूजा स्वीकार नहीं होती है। इसलिए सुबह स्नान करके मुख्य द्वार पर खड़े होकर सभी तरह का जल छिड़काव करना चाहिए। इससे कर्ज उतरता है, साथ ही पैसों की किल्लत भी दूर होती है। दोस्तों, सनातन धर्म के शास्त्रों में बताया गया है कि बिना स्नान किए भोजन नहीं ग्रहण करना चाहिए, खासकर महिलाओं को। जो महिलाएँ बिना स्नान किए भोजन करती हैं, उनके घर में हमेशा गरीबी बनी रहती है। दोस्तों, वैज्ञानिकों की माने तो अगर आप स्नान करने के बाद भोजन करेंगे तो वह आपके शरीर के लिए पौष्टिक होगा। अगर आपने बिना नहाए खाया तो उसको आपको पचाने के लिए बड़ी मशक्क़त करनी पड़ेगी। दोस्तों, शास्त्रों के अनुसार महिलाओं को सुबह बिना नहाए रसोई में चूल्हा चौका नहीं करना चाहिए। दरअसल भोजन अन्नपूर्णा का रूप होता है और किचन को लक्ष्मी का रूप माना जाता है।
ऐसे में महिलाओं को बिना नहाए किचन में प्रवेश नहीं करना चाहिए, क्योंकि हम अक्सर अपने किचन में सुख समृद्धि बनाए रखने के लिए कुछ ना कुछ करते रहते हैं, पर फिर भी कोई फ़ायदा नहीं होता है। दोस्तों, कई बार हम घर पर ही ना जाने कितनी गलतियाँ कर देते हैं जो हमारे घर पर गरीबी का कारण बन जाती हैं। चलिए दोस्तों, अब हम आपको बताते हैं कि किस तरीके से महिलाओं को भूल कर भी स्नान नहीं करना चाहिए। दोस्तों, एक बार गोपियां स्नान करने नदी में उतरी तो कान्हा जी ने उनके कपड़े छुपा दिए। गोपियां जब वस्त्र ढूंढने लगीं तो उन्हें नहीं मिले। तब कान्हा जी ने कहा कि वस्त्र पेड़ पर आकर ले लो। तो गोपियां बोली कि जब वे स्नान करने आई थीं तो यहाँ पर कोई नहीं था, अब वे बिना वस्त्रों के जल से बाहर कैसे आएं? तो दोस्तों, श्री कृष्ण ने बताया कि ऐसा तुम्हें लगता है यहाँ पर कोई नहीं था, लेकिन मैं तो हर पल हर जगह मौजूद होता हूँ। आसमान में उड़ते पक्षियों, जमीन पर चलने वाले जीवों और जल में मौजूद जीवों ने तुम्हें निर्वस्त्र देखा है। इतना ही नहीं, जल में नग्न होकर प्रवेश करने से जलरूप में मौजूद वरुण देव ने भी तुम्हें नग्न देखा है। यह उनका अपमान है। आपकी नग्नता आपको पाप का भोगी बनाती है। दोस्तों, यही वजह है कि हमें एकदम निर्वस्त्र होकर स्नान नहीं करना चाहिए और ख़ासकर महिलाओं को तो ऐसा भूल कर भी नहीं करना चाहिए, क्योंकि ऐसा करने से वो पाप की भागीदार बनेगी, साथ ही घर में गरीबी और दरिद्रता का माहौल होगा। तो दोस्तों, ये था आज का हमारा वीडियो। उम्मीद करता हूँ जानकारी आपको पसंद ज़रूर आई होगी। पसंद आने पर आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और इसी तरह के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक आप रहिए स्टे मोटिवेट, स्टे फियरलेस। जय हिंद।